वेस्ट इंडिस के किलाब पहले T20 वार्म अप मुकाबले में आया सूरे कुमार यादव और हार्दिक पंड्या का तुफान आखिरी और में ऐसे जिताया टीम इंडिया को मुकाबला नमस्कार दोस्तों स्वागत आपका एक बार फिर हमारे चैनल में वार्म अप मुकाबले में बारती टीम ने संदार परफॉमंस करते वे वेस्ट इंडिस की टीम को हरा दिया है तो दोस्तों आपको इस मुकाबले का पूरा हाइलाइट इस वीडियों बताएंगे लेकिन दोस्तों उससे पहले आप भी सुरे कुमार यादव और हार्दिक पंडय की संदार बलेबाची देखकर खुस हैं तो इस वीडियों को लाइक की जरूर करें और साथी साथ आप इतक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाले तो चले दोस्तो जानते हैं इस मुकाबले का पूरा रोमांच सुरूराद से ही तो दोस्तो आज के इस मुकाबले में टोस जीता वेस्ट इंडिस के कप्तान निकलस पुरन ने और पहले बलेबाची का पैसला किया इस टीम की तरफ से पारे की सुरात करने उत्रे काईल मायर्स तो उनके साथ थे तुफानी बलेबाज ब्रेंडन किंग तेहां पर काफी सांदार बलेबाजी करके दिखाई काईल मायर्स और ब्रेंडन किंग ने और पारपले में सांदार परपॉमेंस करते वे दोनु बलेबा करके दिखाई और कायल मायर्स के साथ मिलकर हुई उनकी बैतरीन साज़दारी ने टीम के स्कोर को 10 अवर किसमापती के बाद ही 111 रनों तक पहुंचा दिया इसके बाद दूस्तु सांदार बलेबाजी करते वे दोनू बलेबाजू के बीच बैतरीन सत्की साज़दारी भी द तो वहीं पर निकलस पूरन ने भी मातर 28 स्केनों पर 62 रनों की तुफानी बलेबाजी की। अंत में सांदार परफॉमेंस करते वे सिमरन हेटमायर ने भी आकेरी और में सांदार बलेबाजी करते वे तीन चोके वे एक चक्कू की बदोलत इस ओवर में भी उन्होंने 20 रन बटोरे और भारतिय टीम के सामने विसाल स्कोर खड़ा किया। जिसके चलते विसाल स्कोर खड़ा करने में काम्या भूई वेस्ट इंडिस की टीम। वहीं पर इस लक्सिक का पिच्चा करने उतरी टीम इंडिया की तरफ से पारी की सुरात करने उतरे इसान किसन तो उनके साथ थे सुपमन गिल तोनों बलेबाजी ने कमाल की सुरात करनी सुरू कर दी और पहले ही और में जहां एक चोका देखने को मिला सुबमन गिल के बल्ले से तो वहीं पर इसी तरह का सांदार सोट इसान किसन ने भी खेला लेकिन टीम इंडिया को पहला जटका तीसरे और में लगा जब यहां पर एक कट सोट खेलना चाहते थे इसान किसन लेकिन सिधे स्लिप में खड़े फिल्डर की हाथूं के स्थमा बेटे और भारती टीम को पहला जटका लगा लेकिन इसके बाद दोस्तों नए बलेबास के तोर पर करीज पर उत्रे टेम इंडिया की तरब से राहू तरी पार्टी ने आते ही सांदार चोके के साथ बहतरीन आगाज किया तो वहें पर इसके बाद उस्तों उनके बले से एक और सांदार चोका देखने को मिला तो वहें पर सूब मन गिल ने भी कमाल की पार्टनेसिब इनके साथ मिलाई और दोनों बलेबाचु ने 6 और किसमापती तक भारती टीम का स्कोर 1 से ट्रनू तक पहुंचा दिया एक विकेट के नुकसान पर लेकिन इसके बाद सुबमन गिल ने एक सांदार फ्लिक सोट के जरिये 7 और की तीसरी गिन पर बहतरीन चका जड़ा तो वहीं पर कुछ इसी परकार का सांदार सोट खेलते वे एक और सांदार चोका उनके बले से देखने को मिला वहीं पर इसके बाद एक और बैतरीन चका स्टेट डाउन डग्राउंड देखने को मिला सुबमन गिल के बले से तो वहीं पर राहूल तरीपार्टी ने भी एक संदार छगा लगा कर टीम के स्कोर को आट और की समापती के बाद अब सतंतर रणों तक पहुचा दिया लेकिन इसके बाद दोस्तों यहां पर सुबमन गिल के रूप में टीम इंडिया को एक और जटका लगा तो उन्हें के साथ राहूल तरीपार्टी भी चलते बने अब टीम इंडिया थोड़ी मुस्किलों में फास चुकी थी क्योंकि पार्थी टीम को अभी भी एक बड़े लगसे का पीचा करना था लेकिन दोस्तों इसके बाद हार्धिक पंडिया और सुरे कुमार यादव ने अपनी टीम की स्कोर को आगे बढ़ाना शुरू किया दोनुं बलेवाजों ने संबल कर बलेवाजी की दो टीम के स्कोर को चाहते वे रन रेट के साथ भी आगे बढ़ाया पार्ती टीम का स्कोर अब 12 और की समापती के बाद 120 रन हो चुका था लेकिन इसी बीच यहाँ पर 13 और की पहली गेन पर स्टेट डाउन दे ग्राउंड बैतरीन छका हार्दिक पंडिया के बल्ले से देखने को मिला तो वहीं पर इसी और की पहली गेन पर एक बहतरीन छका जड़ा उन्होंने बेकवर्ट स्कॉइड लेक की तरब गेन को 6 रनों के लिए बेज दिया तो वहीं पर इसके बाद हार्दिक पंडिया ने एक और संदार फ्लिक सोट खेलते वे गेन को 4 रनों के लिए बेजा हब बारती टीम का स्कॉर संदार त्रिके से 15 और किसमापती के बाद 102 रनों तक पहुंच चुका था इसके बाद दोनों बले बाजो ने संदार परफॉमेंस करते वे दिरे दिरे अपने अरसतकों तक पहुंचे इस तुरान संदार प्रफॉमेंस करते वे हार्दिक बंडया ने 70 वे आवर में अपना अरसदक पूरा कर लिया तो वहीं पर इसी आवर की चोती गिन पर भी सुर्या ने अरसदक पूरा कर लिया लेकिन दोस्तु यहाँ पर अच्छी वापसी रही वेश्ट इंडिस की टीम की अठारवे आवर में चाहा अठारवा आवर सिर्फ 6 रनों का ही निकला और ये दोनों बले बाजो को इस ओर में कापी प्रेसानी जेलनी पड़ी लेकिन दोस्तु अब भारती टीम को आखरी दो और में मुकाबला चीतने के लिए जरूत थी 41 रनों की लेकिन दोस्तु यहाँ पर सांदार प्रफॉमेंस रहा 19 और में हार्दिक पंडिया का हार्दिक पंडिया ने 19 और की पहली गेन पर कावर ड्राइव के जरिए एक बहतरी चोका लगाया यह उनके बले से निकला वा एक कमाल का सोट था जिस पर सांदार चोका गया वहीं पर इसके बाद दोस्तो इस ओवर की तीसरी गेन पर बहतरी इंफिलिक सोट के जरिये एक बहतरी इंचका सुर्य कुमार यादो के बले से देखने को मिला यह भी कमाल का सोट था जबकि ओवर की चोती गेन पर भी उनके बल्ले से एक और सांदार चोका देखने को मिला तो वहीं पर ओवर की आखरी गेन पर भी हार्दिक ने भी सांदार चोका लगा कर इस ओवर में दोनों बलेबाजों ने मिलकर 19 रन बटोड लिये लेकिन आखरी ओवर में अब टीम इंड़ा को जीत के लिए 22 रनों की जुरत थी लेकिन अब स्ट्राइक पर आ चुके थे सुर्य कुमार यादव आखरी ओवर की पहली गेन पर सुर्य कुमार यादव के बल्ले से एक कमाल का सोट विकेट के पीछे देखने को मिला और सुर्य कुमार यादव ने पहली ही गेन पर सांदार छगा जड़ कर टीम इंड़ा की इस मकाबले में वापसी करवा दी क्यूकि अब पांच गेनों पर चाहिए थे 22 रन तबी दोस्तों और के दूसरी गेन पर भी एक बार फिर ठीक उसी परकार का सोट खेलते वे सुर्या ने गेन को बांडरी लाइन के पार बेजा और इस बार भी स्टेंड में डिपोसिट किया छे रनों के लिए अब तो टीम इंडिया को मुकाबला जीतने के लिए 4 गेनों पर 10 रनों की ही ज़रुत थी तबी दोस्तों सुर्या ने तीसरी गेन पर भी एक और कमाल का सोट केला और इस बार वन बांस गेन बांडरी लाइन के पार गई और एक और चोका एक्ट्रा कवर के उपर से सुर्य को मिला अब तीन गेने बची भी थी और जीत के लिए चाहिए थे 6 रन तबी दोस्तों चोती गेन पर सुर्य कुमार यादव ने एक और सांधार चोका बेकवर्ड स्कुर्ड लेक की तरफ लगाया अब तो मुकाबला टीम इंडिया की बिल्कुल पकड में आ चुका था क्य की दो गेनों पर मुकाबला जीतने के लिए सिर्फ दो ही रन चाहिए थे लेकिन तबी यहाँ पर एक रन लेने में काम्याब हुए पांचवी गेन पर सुर्य कुमार यादव लेकिन आखिरी गेन पर हार्दिक पंड्या ने एक स्टेट डाउन दे ग्राउंड बहतरीन चोक करें धन्यवाद दोस्तों